सोशल डिस्टंसिंग और मास्क का विशेश ध्यान रखें सभी मास्क पहन लीजिए सोशल डिस्टंसिंग रखें और आप जहां कहीं भी हैं अपने मुबाइल फोन्स को साइलेंट या स्विच ओफ मोड पे रख दीजिए ताकि कथा के दोरान किसी भी प्रकार का कोई लोचन लोचन यभी रामा तनु कन शामा लोचन यभी रामा तनु हरिशापा निज आयुद बूज चारी बूशन वर्मा नय मिसाला शोबासी इंदु कर करोणा सुख सागर सब गुण यागर जेही गावही शुरुति संतासो ममहित लागी जनय नुरागी बयावू प्रकाट श्रीकन ब्रह्माद निकाया निरमित माया ब्रह्माद निकाया ओ निरमित माया रोम रोम प्रतिवेद कहें माम अरशो पासी यह पहासी शुर॑न निरम तिति अरह्म उपजा जब ग्याना प्रभु मुसकाना उपजा जब ग्याना प्रभु मुसकाना चरीत बउत बीद कीन चहे कही कहा जबाई मातु बुजाई जेही प्रकारत कफे नहे भया प्रकट कृपाला दिन्द दयाना कौशन याईत जाए अले प्रकट कृपाला दिन्द दयाना कौशन याईत जाए भूपति राह जाराम पतिकपाल दिन्द दो वो लूँ राजाराम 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 पतितपा अनसीता वो लूँ राजाराम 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 पतितपा अनसीता नाव सिता राम तुमारी जय जय हो सिता राम तुमारी जय जय हो अव देश तुमारी जय जय हो अव देश तुमारी जय जय हो राजा राम तुमारी जै जै हो राजा राम तुमारी जै जै हो अब देश्च तुमारी जै जै राजा राम तुमारी जै जै हो राजा राम तुमारी जै जै हो राजा राम तुमारी जै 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 राजा राजा राम तुमारी जै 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 जयाय जया प्रभुट नखूफान नित्तायगों और हरी ओलरी हरीगों श्राम चंद्र भगवान की, राम जन्म महामोच सव की, जगत गुरुषिन व्रहुपार की, लितार भगवान की, लितार भगवान की, श्री राम जन्मोच सव के दर्शन हम सभी ने किये, आईए विनन्ती करते हैं, गुरु और कृष्ण कृपाप राप्त है जग्रेश श्रीमान लाल गोई प्रभुजी से, कि वे श्री राम कथा के चतुर्थ सत्र की कथा को प्राहरा होते हैं, अरे कृष्ण राद्धे मेरी स्वामिनी, मै राद्धे को दा, राद्धे मेरी स्वामिनी, मै राद्धे को दा, जनम जनम मोहदी जीओ, श्रे व्रिंदा आवनवाज, श्रे व्रिंदा आवनवाज, राद्धा तु बडभागिनी, कौन तपस याकीन, तीनो लोक के नात है, सोते रों वादिन, सोते रों वादे, जय राद्धा माधव कुझ बिहारे, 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 झाल झाल यशोतानन्दना ब्रजजनरंजना यशोतानन्दना ब्रजजनरंजना यशोतानन्दना ब्रजजनरंजना यशोतानन्दना ब्रजजनरंजना यशोतानन्दना ब्रजजनरंजनरंजना यमुनतेरः वनचारे जय रादमाधव कुझ बिहारे जय रादमाध। श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय राम श्री राम जय राम कौशल्यानन्दनसितारा बात्र गिरिश्वर राजारा बात्र गिरिश्वर राजारा बात्र गिरिश्वर राजारा गंगा तुलसी शालिग्रा बात्र गिरिश्वर राम श्राम जय राम जय जय राम राम जय राम राम कृष्णा हरी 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 जय जय राम कृष्णारी गाईये बाहुशे जय जय राम कृष्णारी राम कृष्णारी जय हो जय राम कृष्णारी जय राम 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 सिता राम राम जय राम राम जय बाहुशे जय राम राम जय राम राम हरी राम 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 सिताराम राम राम हरे राम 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 सिता राम राम हरे राम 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 सिता राम राम हर राम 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 सीता राम राम हर राम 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 सीता राम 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 सीता राम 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 काईए राजा राम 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 सीता राम राम राजा राम राम सीता राम राम राजा राम राम सीता राम राम राजा राम, राम राम सीटा राम, राम, राम प्रेम से स्युक्निने, खैंदा देनि घ्रीद, कि रैंदा रे धर भ। छुष्य करेंaws आज़ल मों आज़े करतेजु सूने से अधरी से प्रीज तैकर टॉआ डिटेकर शयए तञे नाम महा धन है अपनों नहीं दूसरी संपति और कमानी नाम महा धन है अपनों नहीं दूसरी संपति और कमानी चोड यटारी यटा जग की हम को कुटिया प्रिज माही बनने टूक मिले रसिकों की सदा और पीबन को यमुनार जल पाने हमें योरन की परवाह नहीं अपनी थकुराने शिराद कराने अपनी थकुराने शिराद कराने अपनी थकुराने शिराद कराने हम रादाशाम सुंदर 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 रादाशाम जैश्टेशी कृष्णा बदराम रगुपति रागवर राजाराम पतितपावनसीताराम राजाराम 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 पतितपावनसीताराम राजाराम पतितपावनसीताराम बलो रगुपति रागवर राजाराम पतितपावनसीताराम रगुपति रागवर राजाराम प्रभुपाद प्रभुपाद дан रभुपाद रभुपाद जाय प्रभुपाद रभुपाद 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 रभुप युग दर्म हरिनाम संकिर्तन की शुराम चंद्र बदुवान की ब्रजवरिंदावन दाम की निताई गोर प्रिमानंदे लोका भीरामं रणरंग धीरं राजीवनेत्रं रगुवन्ष नाम कारून्यरूपम् करुणा करंतं श्री राम चंद्रम् शरणं प्रपदे सियाराम मैं सब जग जानी करूँ प्रणाम जोर जूग पाई जनक सुता जग जननी जानकी अतिशय प्रिय करुणा निधाः ताहा के जुग पद कमल मनावं ताशुक्रिपानीर मलमतिपा मनो जवममा रुततुल्यवेकं जीतेंद्रियंबु धिमतांबरी वातात्मजम्वा नरयोत्मोक्यम् श्रीरामदोतं शरणं प्रपत् बुद्धि हिंतनु जानिके सुमिरो पवन कुमार बलबुद्धि विद्यादे हूं महि हर हूं कलिश अभिकार श्री गुरू चरण सरोजरज निजमन मुकुर सुधारी बरनौ रघुवर बिमलजसु जो दायक फलिजाद। रामचरण रति जो चहे अत्वापद निरवान बाव सहित सोय कता भरो श्रवन पूंत कान भरो श्रवन पूंत कान पीरामचंद्र कृपारू नहीं पान-बाचंद्र जो best ढहने कान पूंत्र प्रूंत्र जो रति पूंत्र मदद्र जाए prawd कंदर्पय अगाणीता यामेता जाविनवनियरदा सुंदर। कंदर्पय अगाणीता अबीता सावीनवनियर्दा başुष। पत वीत वान वाघु सिक्रुना मिलना ध्रशुदार। सिर्ण। जुबढ़नु लगाल। बाजदीन पंदुदीनेश दानव देत्यवंश निकंदना बाजदीना बंदुदीनेश दानव देत्यवंश निकंदना अगुडंदयादीन पंदुदीनेश दानव देत्यवंश निकंदना सिरम कुट कुंडल तिलक चारू तारू यंग विबूशणं सिरम कुट कुंडल तिलक चारू तुदारू अंग विबूशा आजाने बूजा सिदर्शा करकर चारू चित करें तुदिया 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 जय जय श्री राधारमन जय जय नवल किशोर जय गोपी चित चोर प्रभू जय जय माखन चोर जय जय माखन चोर उपस्तेत भगवत कथा नुरागी पदारे हुवे भप्त वरिंद इस सभा को परम सुशोभीत करने वाले हमारे अंतराश्ट्रिय कृष्ण भावनामरित संग इस कौन के वरिष्ट भक्त गण दूर दूर से देश विदेश से आधोनिक उपकरणों के माध्यम से इस कथा का श्रवण करने वाले समस्त श्रोतागान एवं प्रिय सखी माता तथा समस्त पित्रों की पावन स्मरिती में यह सुन्दर राम कथा का आयोजन करने वाले युक्य निवासी श्री गोविन जी मुल जी गगडा परिवार के समस्त सदस्य एक साथ बैटकर कोविड काल में ही सही लोकडाउन में ही सही परन्तु बड़े भाव से बड़े प्रेम से समस्त गगडा परिवार एक साथ इस कथा का शुरवन कर रहे हैं सो आप सभी भकतों का शुराम कथा के चतूर्थ दिवस में पुन एक बार हर्दिक स्वागत एवं आप सब के चरणों में हमारा प्रणाम राधे शाम ब्रजु ब्रिंदावन धाम साक्षात भगवान सी कृष्ण का अपना घर जब भगवान ने भारत के सभी तिर्थों का राजा तिर्थ राज प्रियाग को घोशित किया त्रिवनी संगम गंगा यमना सरस्वती प्रियाग जब सभी तिर्थों का राजा हुआ तो कुछ समय के बाद उन्होंने एक मिटिंग रखी और भारत के सभी तिर्थों को बुलाया सारे तिर्थ प्रियाग राज के पांस पहुँचे लेकिन प्रियाग राज ने देखा के विरिंदावन धाम नहीं आया कल आपने सुना न जब किसी को पद मिलता है पोश्ट मिलती है तो सहज अभीमान होना स्वाभाविक है जब प्रियाग राज ने देखा के भारत के सभी तिर्थ मेरे बुलाने पर आये परंतु ब्रज विरिंदावन नहीं आया तो प्रियाग के मन में बढ़ा क्रोध हुआ और क्रोधी तो होकर विरिंदावन को कहा कि तुम क्यों नहीं आये तुम्हें आना चाहिए तब स्वयम भगवान सी कृष्ण तिर्थ राज प्रियाग को बुला कर कहते हैं प्रियाग मैंने तुझे तिर्थो का राजा बनाया है मेरे घर का राजा नहीं बनाया है ये व्रज विरिंदावन कोई तिर्थ नहीं ये व्रज विरिंदावन शाम सुन्दर का घर है ये व्रज विरिंदावन मुझे कृष्ण का रदई है तो भगवान सी कृष्ण का हाट रदई स्वरूप शी ब्रज ब्रिंदावन धाम में राम नौमी के पावन अवसर में गगडा परिवार के द्वारा आयोजीत ये सुंदर राम कथा गज सत्र में हम सब ने भगवान शी राम चंद्र का जन्म उत्सव मनाया यद्धपी बगवान राम चंद्र का जन्म तो हुआ लेकिन कुछ आचारियों ने यह स्विकार नहीं किया कि बोले अब तक भी राम जन्म नहीं हुआ है क्योंकि राम का जन्म केवल कोशलिया जी के सामने हुआ जो मुख्य पात्र है उनको तो अभी पता भी नहीं है तो बहुत सुंदर कैलास के शिखर पर देवादी देव महादेव पारवती को ये सुंदर राम कथा का श्रवन करा रहे है ये मात्र कथा ही नहीं है ये केवल कोई साधारण सी वारता नहीं है कथा के साथ बहुत बड़ा दर्शन है कथा के साथ बहुत बड़ी फिलोसोफी चल रही है कुछ लोगों ने रामायन को केवल काविय कहा बात सही है रामायन काविय है इसे गाया जा सकता है लेकिन काविय के साथ साथ बहुत बड़ा सिधान्त है रामायन पंचम वेद है स्त्री शुद्र द्विजबंदू नाम त्रैन शुरुती गोचर स्त्री शुद्र और द्विजबंदू का अधिकार जब वेदों के उपर नहीं रहा तब वेदवियास मुनि ने रामायन का निर्मान किया इतिहास का निर्मान हुआ सारे वेदों का निचोड इस इतिहास में रामायण में रख दिया गया ये मात्र वारता नहीं कथा के साथ बहुत बड़ी सीख, सिक्षा, उब्देश, सिधान्त प्राप्त होता है शी चैतनिय महाप्रभू हमें सिखाते हैं शिल प्रभूपाद हमें सिखाते हैं कि कथा के साथ साथ जो कथा का दर्शन है, जो सिधान्त है, जो फिलोसोफी है, ये कथा की बैकबॉन है ये रीड की हड़ी है, यदि कथा में से सिधान्त निकल जाए, तो कथा का कोई वजन नहीं रहता, कोई वेट नहीं रहता इसलिए पूरा प्रियास किया जा रहा है कि कथा के साथ साथ कथा के बीचे जो दर्शन है जो सिदान्त है हम उसे भी समझते चले अब देखो कल ही आपने सुना कि सारे देवता परेशान हुए रावन का बड़ा अत्याचार हुआ और रावन ने जीना मुश्किल कर दिया देवी पुरुत्वी बहुत आक्रांत हुई और आक्रांत भूरी भारेण ब्रह्मानम शरणम ययो पुरुत्वी ब्रह्मा के पास गई ब्रह्मा ने समस्त देवी देवताओं को बुलाया और भगवान को स्तूती करने लगे और भगवान ने कहा कि आप निश्चिंत रहो बहुत जल्द अवतार लूँगा और दुष्टों का विनाश करूँगा पुरुत्वी का बार दूर करूँगा सादू संतों को आनन देवा ये कथा आप सब जानते हैं सिधानत क्या है जब भगवान चले गए जब भगवान की वाणी अद्रिश्य हुई सारे देवता अपने अपने स्थान पर जा रहे थे तब ब्रह्मा जिने खा के देवता हो अपने अपने स्थान जाओ लेकिन अपने एक अंश से रीच वानर भालू पशू पक्षी के रूप में धर्ती पर जन्म ले लो ताकि हम राम सेवा कर सके राम लीला में भाग ले सके और सारे देवता रीच भालू वानर आदी बन गए और भगवान राम चंद्र की लीला में सहाईता की अब देखिए सिधान्त फिलोसोफी क्या है जीस रावन के अत्याचार से सारे देवता परेशान जीना मुश्किल और वे देवता बड़े दुखी हो गए और भगवान की शरण में गए लेकिन उन देवताओं ने भोग भोगना छोड़कर जब भगवान की सेवा में लग गए वानर रीच बालू के रूप में तो उन्ही देवताओं ने रावन को हरा दिया भोग भोगने वाले लोग जब भोग देना सिख जाए तो जीवन में क्रांती हो जाए हमारा कहन भोग भोगते रहते हैं और जीवन में अनेको प्रकार की परेशानियों से घिर जाते हैं आज का समाज, आज का देश, आज के लीडर भोग भोगने वाले जब भोग देने लग जाए तो रावन जैसी बहुत बड़ी आसुरी शक्ती को हम विनाश कर सकते हैं देवता जब तक भोग भोगते रहें रावन की अत्याचार से मुक्त नहीं हुए लेकिन वही देवता रीच बानर वालु बनकर पशु पक्षी बनकर जब आए भोग देना सिखे रावन को हरा दिया और सारे देवी देवता भगवान के आने की राह देखने लगे परमेश्वर को प्राप्त करने के लिए तीन वस्तु चाहिए परिश्रम, प्रार्थना और प्रतिक्षा परमेश्वर जो है तीन वस्तु से मिलते सबसे पहले परिश्रम करना होगा कुछ लोग कहते हैं हम भगवान में नहीं मानते हैं हम कहते हैं मानिये भई राम कृष्ण को मानना चाहिए यदि भगवान है तो हमको दिखा दो हम भगवान को नहीं देखते हैं इसलिए हम भगवान को नहीं मानते हैं भगवान अत्र तत्र सरवत्र सब जगव पर है शुमद भागवत जी तो यहां तक कहती है बगवान साकार रूप से अपने दाम में है परमात्मा के स्वरूप में जन जन के रदई में है और निराकार ब्रह्म के रूप में संसार के कण कण में है वो कहां नहीं है लेकिन उस भगवान की परिश्रम करना होगा आज भी राम अउतार हो सकता है आज भी भगवान प्रकट हो सकते हैं लेकिन तीन वस्तु परिश्रम, प्रार्थना और प्रतिक्षा हम जोन कहीं न कहीं मार खा रहे हैं हमारे अंदर शायद परिश्रम की कमी है या प्रार्थना की कमी है या फिर प्रतिक्षा की कमी है अपने आपको पहचाने भगवान जो है उसे प्राप्त करने के लिए महिनत करने पड़ेगा परिश्रम सबसे पहले परिश्रम करना होगा ब्रह्मा जी शुमद भागवत के अश्टम सकंद के छठे अध्याय में एक बहुत सुन्दर बात करते हैं वो कहते हैं यथाग निमेदस सिवरितम चगोशु भुवियन अम्बुद्य मने चवरित्यम यदा मनुश्या अभियन्ति इत्वा गुनेशु भक्त्या कव्यह वदन्ति बड़े-बड़े कवी विद्वान ऐसा कहते हैं पर सत्य भी है कि जो लकड़ी होती है न लकड़ी उस लकड़ी में अगनी अल्ड़ेडी पहले से होती है ऐसा नहीं कि बाहर से अगनी को लाना होता है लकडी में अल्रेडी अगनी है लेकिन जब तक उसका घर्षण नहीं करेंगे मेहनत नहीं करेंगे वो अगनी प्रकट नहीं होगी गाई में दूद है लेकिन जब तक गाई को गांस नहीं खिलाएंगे उसका दोहन नहीं करेंगे परिश्रम नहीं करेंगे वो दूद मिलेगा नहीं भूमी में अन्न और अम्बू, भूमी में अन्न और जल है, परंदु जब तक परिश्रम नहीं करेंगे, तब तक वो प्राप्त नहीं है लकडे से अधनी को प्राप्त करने के लिए परिश्रम करना पड़ता है, गाई से दूज प्राप्त करने के लिए परिश्रम करना पड़ता है, भूमी से अन्न और जल प्राप्त करने के लिए परिश्रम करना पड़ता है, तो मुझे और आपको परमात्मा को, परमेश्वर को भगवान को प्राप्त करने के लिए क्या परिश्रम नहीं करना पड़ेगा अवश्य करना पड़ेगा छी चैतनी महाप्रभू तो यहां तक कहते हैं कि सनातन प्रभू कहे सनातन क्रिश्नेर रतन धन प्रभू कहे सनातन क्रिश्नेर रतन धन अनेक जतन मिला महाप्रभू कहते हैं क्रिश्नेर रतन धन को प्राप्त करने के लिए अनेक अनेक जतन करने होंगे महनत करनी होगी परिश्रम करना होगा माप्रभू कहते हैं क्रिश्न जो है रतन धन रत्नों के समान संसार के साधारण रत्न को प्राप्त करने के लिए आदमी कितनी महनत करता है संसार के साधारण धन को प्राप्त करने के लिए आदमी रात दिन महनत परिश्रम करता है जब साधारण धन को प्राप्त करने के लिए इतनी इतनी महनत तो फिर सच्चा धन परम धन भगवान को प्राप्त करने के लिए क्या परिश्रम नहीं करना होगा मैंनत नहीं करना होगा परमेश्वर मिलेंगे लेकिन परिश्रम से मिलेंगे यह सुनकर कुछ लोग शुरू हो जाएंगे कल ये दिवार से वो दिवार बहुत दोडेंगे भागेंगे, पिटेंगे परिश्रम तो होना चाहिए लेकिन वेदिक विधी से परिश्रम होना चाहिए दुनिया में कुछ लोग परिश्रम बहुत करते हैं नंगे पाउं चलते हैं यहां वहां माथा मारते हैं बहुत-बहुत आजकल तो परिश्रम होना चाहिए लेकिन परिश्रम वीधी के अनुसार होना चाहिए इसलिए शास्त्रों में कहा गया कि शुरूती, स्मृती, पुराण आदी, पंचरात्रक विधी विना एकांत येको हरेर भक्ती उत्पात एवही कलपते आप हरी की भक्ती करोगे लेकिन बिना विधी के विधी विदान को ध्यान में रखे बिना करोगे तो अपने जीवन में भी उत्पात होगा, दुसरों के जीवन में भी उत्पात मचाएंगे वेद विधी से इश्वर प्राप्ती का परिश्रम करना चाहिए यदि मुझे संक्षित में कहना हो तो परिश्रम की परिभाशा श्रवणम, किर्तनम, स्मरणम, वंदनम, अर्चनम ये जो नौदा भक्ती है नौदा भक्ती के द्वारा परिश्रम करना चाहिए तो एक हैं परिश्रम परिश्रम के बाद प्रार्थना इश्वर को प्रार्थना करनी चाहिए बगवान प्रकट होते हैं प्रार्थना से इतिहास के पत्ते पलटने की छूट हैं वक्तो जिन जिन वक्तों ने प्रार्थना की जिन जिन वक्तों ने पुकारा बगवान दोड़ कर आए हमारे वहां कावत है नदेव साद जे नाथ जी साद लिया जित संत आपनू नाम पुकारता देनू कान धरंद कोई गवाला ब्रज में गईया चरा रहा हो दीन भर गईया चर रही है और जब संध्या को लोटने का समय होता है तो वह गवाला एक रुख्ष के नीचे खड़े रहकर गाई को केवल पुकारता है हे गंगे, हे यमने, हे कारी, हे धोरी ये पशू, ये गाई अपना नाम सुनकर दोड़ कर उस गवाले के पास आ जाती है इस सुरुष्टी का एक छोटा सा जीव अपना नाम सुनकर दोड़ कर पुकारने वाले के पास आ जाता है तो यदि हम भाव और प्रेम से भगवान को पुकारे तो क्या वो दौड कर हमारे पांस नहीं आएंगे हवश्य आएंगे दुरू ने पुकारा गरूड पर बैठ कर आए गजेंद्र ने पुकारा नंगे पाउँ दौड कर चले आए पर गुजरात जुनागड ने तो कमाल कर दिया गिनिश भूग ओफ वर्ल रेकोर्ड कर दिया अपने एक जीवन में बावन बावन बार इश्वर को धर्ती पर उतार दिया नर्शी में ताने कुरूवंश की सवा में द्रोपदी को निर्वस्त्र किया जा रहा था पिताम भीश्म के शरण में गई मस्तक नीचे करके बैठ गए गुरुद्राउन दुतराष्ट अबला नारी पुकार रही है कि कोई मेरी लाज रखो लेकिन दस अजार हाथी का बल दुसाशन में द्रोपदी को निर्वस्त्र कर रहा है दुर्योदन अपनी जंगा ठोक रहा है निर्वस्त्र करो द्रोपदी अपने पतियों के पास गई उनके भी हाथ बंदे हुए समाज के पास गई लेकिन द्रोपदी की रक्षा कोई नहीं किया परंत में द्रोपदी को वशिष्ट जी के वचन याद आए जीवन में कभी साधू की सेवा की हो न तो समई पर वो सेवा काम आ जाती है द्रोपदी ने वशिष्ट जी की सेवा के थी आशिरवात देते हुए का था बेटा जीवन में जब विश्म परिश्थिती में फस जाओ तो कृष्ण की याद करना पवश्य तुम्हारी रक्षा करेंगा राज इस विश्म परिश्थिती में कृष्ण की याद आए है जाए गिलाज मुरारी मेरो मुरारी मेरो क्या भी गड़े हो जाए गिलाज तिहारी ए मुरारी मैंने आपको पुकारा है और अब आप नहीं आए तो मुझे कोई जिन्ता नहीं है मुझे मेरी जिन्ता नहीं है क्रिश्ण अब तो मुझे तुम्हारी आपकी जिन्ता हो रही है क्योंकि हम आपके हैं हम आपको भीक चुके हैं हम आपके हो चुके हैं और अब यदि हमारे जीवन में लाज गई तो ये हमारी लाज नहीं मुरारी लाज तेरी जाएगे द्रोपदी ने पुकारा सोने के सिगासन से खड़े होकर दोड़कर नंगे पाउं कृष्णा आए कहने का भाव ये है रामायन के इन प्रसंगों में बहुत बड़ा दर्शन बहुत बड़े सिधान्त बताए गए है इश्वर आज भी प्रकट हो सकते हैं उनके लिए परिश्रम करें फिर प्रार्थना करें जैसे द्रोपदी ने की गजिंद्र ने की, द्रू ने की, कुंती ने की पिताम भिश्म ने की और फिर प्रार्थना, परिश्रम और अंत में प्रतिक्षा कई बार हम लोग परिश्रम कर लेते हैं प्रार्तना भी कर लेते हैं लेकिन प्रतिक्षा ठीक उसी प्रकार इश्वर को आने के लिए कुछ समय होता है और उस समय की राह हमें देखने चाहिए प्रतिक्षा कुछ लोग कहेंगे हम प्रतिक्षा करते तो है हमारी प्रतिक्षा बहुत डिली है प्रतिक्षा कैसी होनी चाहिए जनते अभी तो आप लोग बड़े हो गए है स्कूल में कभी आपने और रेसिंग कॉम्पेटिशन में भाग लिया है कॉम्पेटिशन में क्या होता है सारे बच्चे खड़े होते है रेंप में और फिर वो जो उतन एक दो तीन या रेडी स्टेडी गो जब इस प्रकार से एक दो तीन ऐसे पोजिशन लेकर खड़े हैं और उस समय बोलने वाला बोलता है एक दो और उस समय वो तीन बोलने की जो तालावेली है मतलब वो जो प्रतिक्षा है कि कब तीन ऐसा कब श्टार्ट ये शब्द होगा और हम दोडेंगे ऐसी जो प्रतिक्षा हम वो तीन शब्द सुनने की रखते हैं उतनी ही प्रतिक्षा भगवान के दर्शन की भगवान की प्राप्ती की रखेंगे तब जाकर बगवान प्राप्त होंगे सारे देवता अपने अपने स्थान पर परिश्रम, प्रार्तना और अब प्रतिक्षा करने लगे है सुईस्परकार रामायन के यसी दाथ और फिर तो नवमी ती थी, मदुमास, चैत्रमास अविजीत मुरहुत आ गया बगवान रामचंदर ने नवमी तीथी के दिन जन मलिया इस पर भी आचारियों ने बहुत कुछ लिखा है नवमी, नवमी के दो अर्थ, नवमी माने नाइंथ, नो, संख्या और नवमी माने नमशकार, नवमी जनक सुतावरम हम लोग गाते हैं ने नवमी माने नमशकार, ये ऐसी तीथी हैं जिसको स्वाबाविक नमशकार होता है बगवान रामचंदर नवमी तीथी को ही जन मल लेता हैं क्यूं? क्योंकि नो अंक जो हैं वो सबसे बड़ा अंक है यदि कोई पूछे, कि जितने भी अंक हैं उन अंकों में सबसे बड़ा अंक कौन सा? एक, दो, तीन, चार, पाँच, साथ, आठ, नो, नो सबसे बड़ा कुछ लोग कहेंगे दस, दस बड़ा नहीं है, दस को तो टेका लेना, टेके की सरकार होती है वो एक और फिर जिरो का सपोर्ट लेना पड़ता है नो सबसे बड़ा अंक है, उसके आगे कुछ नहीं भगवान, राम, चंद्र, मर्यादा, पुर्ष, तम, मर्यादा में सबसे बड़े अतह, नौमी तीथि में, भगवान, राम, चंद्र का जन्म कृष्ण का जन्म अश्टमी ती थी, राम जन्म ये तीथि भी हमको बहुत कुछ सिखाती है तीथि पर यदि विचार करें न, तो राम और कृष्ण समझ में आ जाए भगवान, राम, चंद्र का जन्म, नौमी तीथि के दिन हुआ क्योंकि राम का चरीत्र, नौ के अंक के समान बिलकुल सीधा है, बिलकुल स्ट्रेट नौ एक कितना होता है, नौ पंकत जी, नाइन वन्जा, नाइन टूजा, बोलो मुझे गणित नहीं आती है एटिन, नौ दू, अठारा, तो एक और आठ कितना हुआ, नौ नौ तीन, सत्ताईस, दो और साथ, नौ नौ चार, आप भी मेरी तरह ड़ है चतिस, तीन और छे, नौ, नौ पाँच, फोटी फाई, चार और पाँच, नौ अब पूरा नौ का गुनाकार कीजिए, उसमें नौ, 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 बिलकुल एक समान बना रहेगा लेकिन, आठ तीन, चोबीस, आठ से सोला गया, फिर चोबीस गया, फिर आठ चार बतीस, आठ, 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 चार बतीस है उदा न, आठ पाँच, चालीस, फिर आठ चे, फोटी एट कृष्ण का चरीत्र जो है, कभी बहुत बड़ा, तो कभी बहुत घटा, कृष्ण छे दिन की उम्र में, पुतना का वध कर दिये तिन मेनी की उम्र में, शक्ताशूर को मार दिये, त्रिना वर्द को मारे, अगाशूर मारे, बकाशूर मारे लेकिन वही कृष्ण सखाओं के साथ खेलते हुए सखाओं उनको पीटते हैं गोपिया उनको गाली देती है कभी-कभी गोपिया कृष्ण को थपड भी मार देती है कभी-कभी ये चरित्र बहुत बढ़ता है तो कभी बहुत गड़ता है क्रिश्न चरीतर बहुत टेड़ा है राम चरीतर बिल्कुल सीधा नो अंक के समान स्ट्रेच चरीतर हमारे भारत के संतों ने कहा यू तो राम और क्रिश्न दोनों एक है दोनों में अंतर केवल एकी है और वो अंतर क्या है राम कृष्ण दो एक है अंतर नाहि निमेश राम और कृष्ण दोनों एक है जिसमें लेश मात्र भी अंतर नहीं थोड़ा बहुत है और वो क्या है इनके नयन गंभीर है राम के नयन गंभीर है और कृष्ण के उनके चपल विशेश राम के नयन गंभीर है देखते हैं तो सीधे सादे और कृष्ण के नयन बिल्कुल चंचल बिल्कुल चपल यह है भगवान राम नव मितिति के दिन भगवान राम चंदर प्रकट होता है और राम प्रकट कहा होता है महराज दशरत के पुत्र के रूप में कई बार कुछ लोग कहते हैं कि लेकिन इश्वर को प्रकट होने के लिए अच्छे माता पिता चाहिए वो तो आज भी खोज रहे हैं कि मुझे कोई अच्छा बाप मिले मुझे कोई अच्छी मा मिले जहां पवित्र ग्रहस्ती हो जिस ग्रहस्ती में भक्ती हो प्रेम हो सुगंदित ग्रहस्ती हो वहाँ पर भगवान प्रकट होता है और इसलिए गोश्वामी तुलसी दाश जी ने सरो प्रथम मा कोशलिया और महराज दशरत को प्रणाम किया आप रामयन मका मंगला चरण पढ़िये वालमी की रूशी ने तो असंख्य श्लोक में महराज दशरत का परीचे दिया क्यों इसलिए नहीं कि राजा दशरत जी राजा है दशरत बहुत बड़े आदमी है राजा है इसलिए नहीं दशरत राम के प्रेमी है इसलिए महराज दशरत को प्रणाम किया गया राम भजतो कोडी भलो बले चूवे हाडने चाम राम भजन करने वाला कोड़ी भी हो हड़ी और चर्म को भी भले वो छूता है लेकिन कंचन काया क्या काम की जिसके मुख में राम का नहीं है नाम पिता जी ने काने पड़िव मारो राम गयो वनवास पिता जी ने काने पड़िव राम गयो वनवास पुत्र वियोगे प्राणत जाये ने मल जो ये मो साथ बनू पिता तो बनू ये हो पिता हो तो दशरत जैसा और पती हो तो भगवान राम चंदर जैसा म्रिग मारियाम मढूली आव्यान नमले सिता नार हासित हासित येम पुकारे हेसित हेसित येम पुकारे आखमा आशुनी धारे बनू पती तो बनू ये वो हतो सती सितने जेवो गोश्वामी जी ने बहुत सुंदर बात कहीं मैं दशरत को प्राणाम कर रहा हो इसलिए क्योंकि वो राम के प्रेमी है उनका जीवन ही राम है ऐसे माहराज दशरत के गर पर भगवान राम चंद्र प्रकट हुए राजा दशरत को पता नहीं है देखिए क्रिश्ण का जब जन्म हुआ कंस के कारागार में यहीं पर ब्रज में तो भगवान सी क्रिश्ण का प्रथम दर्शन किस ने किया वसु देव जी ने मा देव की मुर्ची तवस्था में थी और क्रिश्ण का जन्म होते ही प्रथम दर्शन वसु देव जी ने किया राम अउतार में कुछ अलग है राम अउतार में भगवान राम चंद्र जब नौमी ती थी के दिन दुपर को बारा बजे प्रकट हुए तो सर्व प्रथम दर्शन मा कौशलिया ने किया और जैसे ही भगवान राम चंद्र को अपने समक्ष देखा भई प्रकट कृपाला दीन दयाला कौशलिया हितकारी मा कौशलिया दोनों हाथ जोड़ कर क्योंकि भगवान का दिव्य स्वरूप शंक चक्रगदा पद्म पितांबर कौश्टूप मनी दारन किये हुए दीव्य स्वरूप लेकर भगवान प्रकट हुए हैं और दोनों हाथ जोड़ कर मा कौशलिया प्रणाम करने लगी अनेकों प्रकार से स्तूती करने लगी और मा कोशलिया का रदई धक-धकी करने लगा के प्रभू ब्रह्मान्द निकाया नीरमीत माया रोम रोम प्रतिबेद कहे सो प्रभू जिसके रोम रोम में ब्रह्मान्द लटक रहे हैं जिसके बाले बाले ब्रह्मान्द प्रकटे जिसके रोम कुप से करोडो करोडो ब्रह्मान्द प्रकट होते हैं वो अखिल ब्रह्मान्द नायक मेरे गर्भ से जन्मलिया दुनिया के लोग जब ये सुनेंगे तो मेरा उपहास करेंगे लोग मुझ पर हसी करेंगे प्रभू आप मेरे सामने प्रकट तो हुए परन्तु आपके चरणों में एक प्रारतना करना चाहती है भगवान ने कहां क्या प्रारतना करना चाहती है बले प्रभू प्रभू आप इतने बड़े स्वरूप में प्रकट हुए मैं आपको कहां रखूंगी कि कोशलिया तो ये सोच रही थी कहां इसको रखूँ क्योंकि बड़ा विभू स्वरुप बगवान का प्रकट हुआ है प्रभू मैं तो आपसे वातसलिय भाव आदान प्रदान करना चाहती हूँ मैं वातसलिय सूख लेना चाहती हूँ प्रभू मैं आपको लाड लडाना चाहती हूँ मैं आपको स्नान कराऊं अपने हाथों से भोजन कराऊं मैं आपसे प्रेम करना चाहती है कोशलिया ने अपना भाव व्यक्त किया और माँ कोशलिया कहती है की जे सी शुलीला अती प्रियसीला यह सूख परम यनूपा यह प्रसंग केवल हम लोग ने बहुत गाए हमारे देश ने यह सब स्तूती प्रसंग बहुत गाए इसके पिछे सिधान्त कितना बड़ा चुपा है माँ कोशलिया कहती है प्रभू आपको भगवान मानने से जो सूख और जो आनन्द मिलता है उससे करोडो करोडो गुना अधीक आनन्द आपको बेटा मानने से मिलता है कि जे सिशुलीला अतिप्रियसीला यह सुख परम अनूपा भगवान मानने में उतना सूख नहीं है जितना आपको बेटा मानने में सूख है यह हमारी और से भगवान की और से क्या एक बात बताओं अंदर की बात है किसी को कहना मत हम जब राम को और कृष्ण को भगवान कहते न भगवान सोचते हैं यह मुझे गाली दे रहा है इश्वर को अच्छा नहीं लगता हम भगवान को कृष्ण को राम को जब कहते हैं यह इश्वर यह भगवान तो जानते हैं राम कृष्ण को क्या फिलिंग होता है मालो आप अपने घर पर बैटे हो आपके घर पर कुछ अतिती आये है चर्चा चल रही है और फिर आपके पती देव घर पर आये और कोई आपको कहे कि ये कौन आया तो आपको मनुश्य आया है कोई पुछें आपको ये कौन आया ये मनुश्य आया तो मनुश्य जानवर थोड़ी है लेकिन क्या उस पती को अच्छा लगेगा कि ये मेरी पत्नी मुझे मनुश्य कह रही आप घर जाकर थोड़ा एक्स्परिमेंट कीजिएगा मनुश्य आईये जरा मनुश्य आप चाई पिएंगे चाई तो नहीं पी सकते हैं आप दूद पिएंगे आप जूस पिएंगे क्या अच्छा लगेगा तो बस हम हमारे अपनों को जब मनुश्य कहेकर संबोदित करते हैं और जो फिलिंग्स होती है वही फिलिंग्स भगवान को राम को और कृष्ण को भगवान और इश्वर कहने से होती है लेकिन यदि हम हमारे पती को कहे ये हमारा प्राण प्रिय प्रती आये है ये हमारा प्रिय सखा आया है ये मेरा प्रिय बेटा आया है ये प्रिय सखा प्रिय पती प्रिय बेटा बोलने में सुनने में जो रस हैं जो आनन जो सूक हैं वो मनुष्य और भगवान कहने में नहीं है तो दोनों और से भगवान भी चाहते हैं कि कब जनसार के लोग मुझे भगवान बोलना छोड़कर मुझे अपना बेटा समझे अपना प्रिय समझे अपना सखा समझे और आज मा कोशलियाक भगवान को विभू स्वरूबदारन किये हुए चत्रुभुज रूबदारन किये हुए भगवान को कहती है कि प्रभू आप छोटे से बालक बन जाईए मैं आपको लाड लडाना चाहती है इस धर्ती पर वातसलिय रस का बहुत बड़ा प्रचार किया वातसलिय रस को जन जन के रदे में बरा महाप्रभु वलभाचारिय जिने क्या सुन्दर भाव और क्या सुन्दर सेवा महाप्रभु वलभाचार्य ने प्रदान की यमना जडमा के सरगोवे स्नानक रावु शामरा यमना जडमा के सरगोवे नानक रावु शामरा हलके हाथे अंगोचो लाड लडावु शामरा हलके हाथे अंगोचो हलडावु शामरा कितना सुन्दर भाव है के यमना का जल और उसमें केसर डालकर शाम सुन्दर को स्नान कराओं रागव को स्नान कराओं लेकिन आज का आदमी कहे केसर कितना मेंगा है जानते हो आप एक तो एक साल से लोकडाउन पड़ा है मंदी चल रही हैं और केसर खाने को नहीं है और स्नान करेंगे सिदानत है शास्त्रों का समझ लिजिएगा भगवान की सेवा हम जितनी उत्तम उत्तम वस्तु से करेंगे भगवान भी हमारा जिवन उत्नी उत्तम वस्तु से भर देंगे सो भाव से और फिर भी आपको मेंगा पड़ता है तो गाने में तो कोई पैसा नहीं लगता है खरीद कर यमना जल लाकर स्नान कराने में जो फल मिलता है वही फल गाने से मिलता है भाव से यमना जल मा के सरगोडी स्नान करावू शामणा यबुना जड़मा के सरगोडी अने हलके हाथे अंगो छोडी लाड़ लडावू शामणा कितना सुन्दर भावू मैं मेरे रागव को मैं मेरे शाम को मैं मेरे लाला को मेरे लड़ू गोपाल को मैं स्नान करावू शामणा लेकिन कैसे हलके हाथों से कि छोटा सा बालक है वातसल ये भाव है वातसल ये सेवा है हलके हाथों से कि उसे चोट न लग जाए ये भाव है मैंने अपनी इन आखों से नरी आखों से देखा है कि कुछ माता है वो बरतन धोने का पावडर नहीं आता है पितामबरी हमारे भारत में मिलता है और बरतन धोने का वो वायर आता है वो पितामबरी पावडर और वायर लेकर लड़ू गोपाल को लाला को उटक देती है, मांज देती है मिलकुल दात कश कर कि बस आज ही इसको शाम को गौर बना दूँगे बाव समझिये हलके हाते अंगो छोडी लाड़ लडावू शाम लाड़ हलके हाते अंगो छोडी वस्त्रो अंगे लूचियाँ पूँ पिडू पितां बर शाम लाड़ वस्त्रो अंगे लूचियाँ पूँ साफ किजिए बगवान को भाव से पिलसुकंदी माखियाँ वाकडियाँ तारा वालमा इलसुगंदी माखियाँ यहो वाकडियाँ तुझे वालमा यमना जर्मा के सरगोड़ी स्नानकरावू शामड़ा ना जर्मा के सरगोड़ी स्नानकरावू शामड़ा बगवान वलवाचार यह मुझे शमा करे लेकिन राम कथा चल रही है और राम जी का जन्म हुआ है और माता कोशलिया के भाव से यदि इसे गाना हो तो कुछ इस प्रकार से होगा स्नानकरावू राघवा कुम कुम के राती लगस जावू कुम कुम के राति लगस जावू त्रीकमतारा भालमा, अलबेली आँखो मा, अंजन मारा वालमा, यमना चड़मा के सरगोडी, नातरागु शावड़। इस प्रकार हे प्रभू, मैं आपको लाड लडाना चाहती हूँ, मैं आपसे वातसलिय, प्रेम वातसलिय रस करना चाहती हूँ मन में प्रश्ण हो सकता है कि प्रभू के साथ वातसल्य भाव रखने से और वातसल्य सेवा करने से क्या मिलेगा इसी भजन के अंत में ठाकुर जी को पुर्ण स्नान अभिशेक श्रिंगार आदी करा के शिपाद वलभाचारिय ने कहा कि जब हम भगवान से वातसल्य रखते हैं और सेवा साधना करते हैं तो इसे फल क्या मिलता है कृष्ण कृपाडू निरखीशो कृष्ण कृपाडू निरखीशो सडगे सघणी वासना सडगे सघणी वासना ये जीव रात दीन जल रहा है वासना के कारुण हमारे रदे की कामना हमें रात दिन जलाती है लेकिन रागव और शाम से वातसल्य भाव रखकर उनकी सेवा करेंगे तो ये सारी वासना, सारी कामना जल कर भस्म हो जाएगी इसलिए प्रभू मैं आपको बालक रूप में चाहते हूँ किजे सिशु लीला, अतिप्रिय सीला क्योंकि यह सुख परमानों का भगवान ने कहा कि बालक बन जाओ ठीक है तो मां सिखाओ अब बालक कैसे बना जाता है मैं तो भगवान हूँ इश्वर को बेटा बना रही है, सिखा रही है मां कोशलिया कहती है कि सबसे पहले ये चार भुजा जो है न बिलकुल बेढ़ंगी लग रही है नॉर्मल कंडिशन नहीं है ये दो भुजा माइनस करो चलो चलो ये दो माइनस करो आज हम बोलने सुनने में अच्छा लगता है चार भुजा वाला कोई यहां आ जाए तो क्या लगेगा हमें तो पहले दो माइनस करो नॉर्मल कंडिशन हो जाओ बगवान ने दो भुजा माइनस बोले अब माँ अब क्या करूँ बोले साइज छोटी करो ये इतने विभू बनकर आये मारी पाहे वो घोड़ी हूँ न थी मेरे पांस ऐसा पालना नहीं कि आपको सुलाओं खोया तोड़ दोगे आप तो आप साइज कद छोटा छोटी से बालक हो जाओ मा कोशलिया ने सिखाया दो भुजा द्वी भुज हो गए छोटी से बालक हो गए बगवान ने का अब ठीक है मा कोशलिया ने का अभी भी ठीक नहीं बोले अभी भी ठीक नहीं बोले अभी भी ठीक नहीं भगवान कहते हैं कि मैं तो सुखी आदमी, मुझे कौन सा दूख पड़ा है कि मैं रोऊ? रोते तो दुखी आदमी है, मैं क्यों रोऊ? तब मा कोशलिया कहती है, कि प्रभू आपको कोई दूख नहीं है, लेकिन आपके भक्तों के जीवन में दूख आये हैं, इसलिए आप जब हम अतिथी बनकर किसी के घर जाते हैं, और उस घर में कोई दूख आया है, तो उनके घर के दूख से लेकर अतिथी भी दूखी होता है, तो प्रभू आप अतिथी बनकर धरती पर आये हो, आपको दूख नहीं है, लेकिन हमारे जीवन में इस संसार में दूख हैं, मा को शलिया ने बच्चा बना दिया और भगवान को आदश दिया रो तब भगवान ने चीख मारी अब भगवान का रोना भी दुनिया वाले बच्चे का रोना रोना क्या रोना होता है भगवान ने चीख लगाई और गोश्वमी जिन एलान किया कि सुनिवचन सुजाना रोदन ठाना सुनिवचन सुजाना रोदन ठाना सुनिवचन सुजाना रोदन ठाना सुनकर भगवान राम रोने लगे तब मा कोशलिया ने कहा वी पालक सूरभूपा अब राजा के बेटे अब पके राजा के बेटे लग रहे हो वी पालक सूरभूपा और गोश्वामी तुलसिदाजी कहते हैं जो राम चरीतर को गाएगा यह चरीतर जगावरी हरीपद पावरी तेन परही भवकूपा राम चरीतर को जो गाएगा वो हरीपद पाएगा वो कदाचित कभी भी संसार के कूप में भवसागर में कभी नहीं गिरेगा तो अब भगवान राम चंदर अब तक तो यह सब ऑपरेशन चल रहा था और अब भगवान राम चंदर जब रोने लगे हैं तो मा कोशली आके कमरे के बाहर कुछ दासिया राह देखकर खड़ी थी कब जन्म होगा और अंदर कमरे से जब रोने की आवाज आई उन दासियों ने सुना, दासियों ने देखा सुन्दर बालक का जन्म, दासिया दशरत जी को कहने के लिए दोड़ी, उन दासियों की मन में होड लगी, मैं पहले बताऊंगी, मैं पहले बताऊंगी, मुझे उपहार मिलेगा, मुझे बेट मिलेगी, और दासिया हाफते हाफत दशरत जी के पास महराज आपकी बड़ी रानी कोशलिया के गरब से सुन्दर बालक का जन्म हुआ है इतना सुनते ही महराज दशरत नाचने लगे अब राम जन्म हुआ दशरत पूत्र जनम शुनिका मानहु ब्रह्मा नंदसमाना दशरत पूत्र जनम शुनिकाना मानहु ब्रह्मानन्द समाः दशरत पूत्र जनम शुनिकाना मानहु ब्रह्मानन्द समाः लगवक सारे बाप बेठे हैं सारे बाप बेठे हैं include me also हमारे जीवन में जब पहले बेटे का जनम होता है तो बाप कितना खुश होता है पंच महाभूत का देह पंच महाभूत का शरीर आज हैं कल नहीं लेकिन फिर भी एक बाप को कितना आनन्द होता है जिसके घर पर साक्षात परब्रम साक्षात इश्वर बेटा बन कर आया हो और राजा दशरत इतनी लंबी उम्र में जब घर पर बेटे का जनम हुआ हो जब दशरत जिन्हें यह सुना कितना आनन्द जिसकी कोई सिमा नहीं दशरत पूत्र जनम शूनिका मानहु ब्रह्मानन्द समाना परमानन्द ब्रह्मानन्द होने लगा माराज दशरत मर्में सोचने लगे जाकर नाम सुनात शूप होनी मेरे गृह आवा प्रभु सोनी नाम सुनात शूप होनी मेरे गृह आवा प्रभु जिसका एक बार जिवाहा पर कोई नाम ले ले जिसका एक बार नाम लेने से जिवन में मंगल ही मंगल शू भी शू हो जाता है वो इश्वर वो परब्रम्म वो परमात्म वो भगवान मेरे घर पर बेटा बन कर प्रकट हुआ है ब्राम्मनों को बुलाओ, स्वस्ति वाचन कराओ ढोल नगाडे बाजे बजवाओ महराज दशरत आज चल नहीं रहे है आज दोड रहे है अवद पती, महराज दशरत कभी तेज गती से चले नहीं है पुत्र का जन्म सुना, महराज दशरत दोडने लगे परमानन्द पूरी मन राजा कहां बोलाई बजाव उगाजा आज परमानन्द पूरी मन राजा आप कल्पना कीजिए दशरत जी दोड़ कर जा रहे है तब तब तो दुसरी दासी आई महराज महराज आपकी दुसरी पतनी सुमित्रा के गरब से दोडो बालक जन्म लिये है और नाचने लगे तब तक आगे गए और एक दासी आई कहीं कहीं के गरब से सुन्दर बालक का जन्म एकी दिन में चार-चार बालक का जन्म महाराज दशरत खुशी के मारे पागल महाराज दशरत के वहां सारे अयोध्या वासी सुन्दर सुन्दर भेट लेकर आने लगे सुन्दर उपार लेकर आने लगे और आज अयोध्या में आनन्द छा गया अवध में आनन्द भयो जै हो राजा राम जै हो राजा राम की जै हो बाल राम की जै हो राजा राम की जै हो राम चंद्र की बदाए श्री कोविन जी मुल्ची गगडा परिवार सुंदर राम कथा का यो जन और आज दिस्तरे और चोथे दिन में भगवान राम चंद्र का प्राकट्य हो आए हम सब मिलकर गगडा परिवार को बदाई दे शिराम चंद्र की बदाई हो शिराम चंद्र भगवान शिराम अउतार की बदाई हो शिराम अउतार की बदाई प्रशांद भाई प्रशांद मुकुन प्रभू चंद्री का माता अजित भाई पुष्पा बेन रासे स्वर कृष्ण प्रभू कमलेज भाई संगीता बेन, मयुरु भाई विजल बेन, बे मिनिट तो अभू थवू पड़े बगवान का जन्म हुआ है, दो मिनिट खड़े होकर भाव से अवध मेयान अन्द भयो जै हो राजा रामकी जै हो राजा रामकी जै हो बाल रामकी जै हो राजा रामकी अवध मेयान अन्द भयो जै हो राजा रामकी अवध मेयान अन्द भयो जै हो राजा रामकी आवत में आनन्द भयो जै हो राजा राम के खमा मारा जी खमा मारा नन्द जी नलाल मोरली क्यारे वगारे खमा मारा नन्द जी नलाल मोरली क्यारे खमा मारा नन्द जी नलाल मोरली क्यारे वगारे खमा मारा नन्द जी नलाल मोरली क्यारे आखड में लाच में तो चुला उपर जूलता कमानदाण उबराय जाय मोरली क्यारे वजाडी कमामारा नंद जीननाल मोरली क्यारे वजाडी ये तुम्हाम्मारा तुवे दिणाना अरेली त्याने लाडी ये तुम्हाम्मारु वन्द रावन चेरुडु वय कुण्ट नै रहावु अन्रामान चे दूरू, प्रिकूप दीने आवुरू ए नहीं, अभु हो नंद जिनालालरे, वै कुंट नही रे आवुरू अन्रामान चे दूरू, वै दूरू प्रिकूप दीने आवुरू यहुरू यहुरू जाज है अशार उचारं बेग मला रहो जाज है अशार उचारं बेग मलारं बड़िवाहारं जलनारं आदो रदकारं पयरपकारं थाड़िकातारं दिस्तारं नाल ही समारं प्यासपारं नंद कुमारं दिछाजी सहराने प्यारी में खलियाए गुपुल्याओं किरिदाविर गुपुल्याओं किरिदाविर गुपुल्याओं जय जय प्रभुपात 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 प्रभुपा शिराम चंद्र भगवान की, शिराम चंद्र जन्म महामोच सवगी यह गोस्वामी जी कहता है, ये जो आनन्द आपने अभी दो पांच मिनिट किया ना भगवान राम चंद्र के जन्म का उत्सव अयुद्या में एक महिने तक चला एक लगातार एक महिने तक न कोई खाया, न कोई पीया, न कोई सोया, अभी जो आप कर रहे थे वो एक महिने तक चलता रहा रामायन में लिका है, कोउतुक दे की पतंग भुलाना, एक मास तेई जातन जाना सुर्य देवता आकाश में एक महिने तक ऐसे ही खड़े रहे रात ही नहीं हुई, क्यों होती, क्योंकि आज सुर्य वंश को सुर्य वंश की शुभा बढ़ाने वाले भगवान राम चंद्रे इस दर्थी पर प्रकट हो चुके है और कता के पीछे दर्शन क्या है जिसे राम जन्म में आप सब बिल्कुल उतर चुके थे, जूड चुके थे जो व्यक्ति भगवान के साथ जूड जाता है उसके जीवन में काड समय उनको बादा नहीं दे सकता द्रश्टान्त भागवजी की पोथी यात्रा में आप कभी भाग लिये होंगे यह हमारा गोड़ी ये समाज है तो रथियात्रा में आप सब भाग लिये होंगे लगवग हम सब का अनुभव है बगवान जगनात जी की रथियात्रा होती है तो कुछ लोग रथियात्रा में देरी से पहुंचते हैं और फिर खोशते हैं कि रथियात्रा कहां पहुँची तो मारग में किसी को पुछते हैं कि भई रथियात्रा कहां पहुँची तो कुछ लोग कहते हैं कि अभी अभी पंद्रा मिनिट पहले यहां थी वो आगे निकल गई तो इस आदमी के लिए रत्यात्रा भूत्काल हो गई भूत्काल हो गई नहीं यहां थी वो चली गई भूत्काल अच्छा जो व्यक्ति रत्यात्रा आने वाली है अभी तक वहां पहुची नहीं है तो फोन करके पुझे रत कहां पहुचा यहां कब आएगा बोले दस मिनिट में आएगा तो उसके लिए रतियात्रा भविश्यकाल है जहां से रत निकल गया उसके लिए भूत काल और जहां अभी तक रत पहुचा नहीं है उसके लिए भविश्य काल लेकिन जो व्यक्ती रत यात्रा में खड़ा है उसके लिए न तो भूत काल है न भविश्य काल वो वर्तमान काल में होता है मुझे आप से इतना ही कहना है जो राम और कृष्ण के साथ है उसके लिए भूत और भविष्य कुछ बादा नहीं दे सकना वो सदेव वर्तमान में जीता है उसके लिए प्रतियक्षन वर्तमान होता है एक महिने वैसे तो गोश्वामी जीने रिजनेबल रखा एक महिना वाकि अन्य पुराणों में तो वर्णन है कि पुरा साल बीत गया और साल भर तक यह उटसव चला कैलास के शिकर पर शिवजी पारवती को यह कता सुनाते हुए कहते हैं देवी इस अवसर पर मैंने भी एक चोरी की थी भरवती के थी चोरी आप चोरी क्या चोरी की थी बोले जब राम जन्म हुआ तो मैं तुम्हें पूछे बिना राम जी का दर्शन करने के लिए चला गया मैं अकेला नहीं गया मैं और काग भुशंडी दोनों बाल राम का छोटी से राम का दर्शन करने के लिए अयुद्या में गये कृष्णा अवतार हो या राम अवतार हो शिवजी भगवान के रूप के रसिया है शिवजी भगवान के रूप के दिवाने है जब जब भगवान आते हैं शिवजी सदे उनका दर्शन आए और शिव जी आये सुर्दाजी ने लिखा न अंग भभूती गले मुंड माला शेश नाग लिपटायो अपने लाला का दर्श करादे में दर्शन को आयो नगर में जोगी आया जोगी का रूप दारन करके देवाधी देव महादेव आये लेकिन मा कोशलिया ने कहा कि महराज आपको मेरा लाला देखेगा डर जाएगा छोटा सा बालक है डर जाएगा हम दर्शन नहीं करें आपको तो आपको धन दे आपको तो आपको दक्षिना दे दे आप जो चाहे हम दे सकते हैं लेकिन लाला का दर्शन नहीं वो रोने लगेगा, वो डर जाएगा शिव जी कहते हैं ना चाहिए तेरी दौलत दुनिया ना चाहिए तेरी माया अपने लाला को दर्श करादो मैं दर्शन को आया नगर में दोकी आया मुझे धन संपत्ती से क्या मतलब है मैं तो सबको छोड़ कर बैटा हूँ मेरे लिए तो सच्चा धन रागव है, राम है बहुत प्रयास किया लेकिन मा कोशलिया नहीं मानी तो नहीं मानी अंत में निराश होकर शिव और कागबुशंडी सर्यू के तड़ पर जाकर बैटें शिव जी ने जोगी का रूप लिया कागबुशंडी ने चेले का रूप लिया और दोनों वहाँ पर बैटें भगवान से दूर जब शिव जी हुए तो भगवान रोने लगे राम जी जोर जोर से रोने लगे खिलो ना दिया दूद पिलाया बहुत कुछ प्रयास किया लेकिन राम जी का रोना बंद नहीं हुआ भगत से दूर होकर भगवान भी सुखी नहीं होते किसे ने कहा कि इनको नजर लग गई है जाओ जाओ कोई नजर उतारने वाले को ले आओ सखिया गई सरियू के तड़ पर दोनों गुरु चेले बैठे थे कागभुशंडी चेले के रूप में बोले आपके गुरु जी नजर उतारना जानते हैं बोले ऐसी उतारना जानते हैं जीवन में फिर कभी लगती नहीं है बोले चलो हमारे पास लाला को नजर लगी है शेव काग बुशंडी जी आए बोले जिसकी नजर उतारनी है उनको हमारे सामने लाना होगा बोले बिना सामने लाए नहीं चलेगा बोले नहीं लाना होगा रो रहा है लेकर आओ, सखिया लेकर आई और जैसे ही छोटे से राम ने पिछले तीन घंटे से लगातार रो रहे थे अपने भक्त शिव जी का दर्शन किया रोना बंद और खिल खिलाते हुए हसने लगे प्रभू मंद मंद मुश्कुराने लगे और तब शिव जी ने मा कोशलिया को कहा के मा तुम चाती हो कि तुमारा लाला जीवन भर ऐसे ही प्रसन रहे कौन मा नहीं चाहेगी, बोले हाँ हम चाहती है तो बोले मेरी जटा में एक जड़ी भूटी है यदि तुमारे लाला के चरण मेरी जटा में स्पर्श हो जाएंगे तो जीवन बर प्रसंद रहेगा कभी रोएगा नहीं तुरंत मा कोशलिया ने रागव को उटाया उनके चरण शिव जी के मस्तक पर जटा में स्पर्श कराए शिव जी मन में सोचने लगे जिस भगवान के चरणों से जल निकला और वो जल मेरे मस्तक पर आया में गंगा धर बना और तीनों लोक में प्रसिद्ध हुआ आज उसी भगवान के साक्षाचरण मेरे मस्तक पर आये मैं धनिया ती धनिया हो गया शिव जी नाचने लगे शैल सुंग सम विसाल जटा जूट चंगर वाल गंड की तरंग वाल विमल जूख राचे लोचन त्रै लाल लाल चंदन की कोर वाल कुम कुम सिंदुरुगु लाल प्रिगुट यूगल साजे मुणडन की कंट माल विकिसिद्ध रलुगे प्रसाल पटिक जाल रुद्रमाल नर कृपाल याचे डम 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 रुबाज नाद वेद सर्स साज शंकर महराज याज ताणव नाचे बोले महराज याज ताणव नाचे बोले महराज याज ताणव नाचे इस प्रकारे शिवजी भगवान रामचंद्र के दर्शन करके धन्य हुए शिवजी ने कहा देवी में तो दर्शन करके वापस आ गया लेकिन काग वुशंडी जी वहीं पर रुख गये लगवग पांच साल तक अयोध्या में रहे और अपनी आखों से भगवान की लिला का दर्शन किये धिरे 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 दिन बितने लगे और अब महराज दशरत के चारों पुत्रों के नाम करण का समय आया नाम करण कर अवसर जानी भूप बोली पठये मुनी ज्यानी महराज दशरत ने अनेको ब्राह्मनों को बुलाया स्वस्ति वाचन कराया गायों का दान किया बहुत कुछ महराज दशरत दें सेवा साधना की और वशिष्ट जी को बुलाकर चरणों में निविदन किया के गुरुवर मेरे चारों पुत्रों का नाम करण कीजिए सरोप्रतम जेश्ट पुत्र को वशिष्ट जी के गोद में रखा वशिष्ट जी अंदर ही अंदर बड़े प्रसन हुए आपकी जानकारी के लिए जब वशिष्ट जी का जन्म हुआ तो ब्रह्मा जी ने कहा वशिष्ट जी को के तुम पुरोहित बनो इन्होंने मना कर दिया हम पुरोहित नहीं बनेंगे ब्रह्मा जी ने कहा तुम पुरोहित बनोगे तो तुम्हारे भाग्य में भगवान रामचंद्र का पुरोहित्य करने का और उनका नाम करन करने का आउसर मिलेगा तुरंत स्विकार कर लिया तब तुम्हें पुरोहित बनोगा कितने यूग से वशिष्ट जी जिस दिन की राह देख रहे थे आज वह दिन वशिष्ट जी के जीवन में आया वैसे नाम एक बहुत बड़ा तत्व है जैसे भगवान नित्य है भगवान के नाम भी नित्य है यसा नहीं कि वशिष्ट जी आज नाम रख रहे है जो नित्य है वो आज प्रकट हो रहा है प्रतम पुत्र को अपने गोद में रखकर वशिष्ट जी भविश्य कहते है जो यानन्द सिंधो सुखरासी सीकरते त्री मुलोक उपासी सुखदाम राम असनामा अखिल लोक दायक प्रकट है महराज महराज में क्या कहूँ पुरे ब्रह्मान्ड में जो आनन्द है वो आनन्द तुम्हारे पुत्र जो आनन्द समुद्र है उस तुम्हारे पुत्र रुपी आनन्द समुद्र का एक सीकर पुरे ब्रह्मान्ड में गिरा है पुरे जगत को सुख देगा अपनी लिला से पुरी दुनिया को रमाएगा आनन्द करेगा इसलिए मैं तुम्हारे इस प्रथम पुत्र का नाम राम रखता हूँ श्राम चंद्र भगवान के रम यती इती राम जो रमाएग जो सुख दे आनन्द दे दुसरे पुत्र को गोद में रखा गया विश्व भरन पोशन कर जोई यह आपका दुसरा बेटा पुरे विश्व का भरन पोशन करेगा कैसे राजा तो राम थे तो दुसरा बेटा कैसे भरन पोशन करेगा बोले स्थूल रूप से नहीं विश्व की आत्मा का भरन पोशन करेगा यह दुसरा बेटा ऐसी भक्ती करेगा एसा संत एसा साधू बनेगा कि संसार के भक्तों की भक्ती का आत्मा का पोशन करेगा इसलिए तुमारे दुसरे बेटे का नाम मैं भरत रखता हूँ श्री भरत महराज की यह आपका तिसरा बालक जो है उसका स्मरण करने मात्र से शत्रु का विनाश हो जाएगा इसलिए तुमारे तिसरे पुत्र का नाम मैं शत्रुग्न रखता हूँ श्री शत्रुग्न महराज की जोर से बोलिए क्योंकि जीस ब्रज में आप बैटे हो न इस ब्रज के राजा शत्रुग्न जी को बनाया गया था जब भगवान रामचंद्र युद्या के राजा हुए और उस समय मत्रा में इस ब्रज में जब आतंक चाने लगा तब भगवान ने शत्रुग्न जी को यहां ब्रज में भेजा था कई वर्शों तक शत्रुग्न जी ब्रज का ध्यान रखे ब्रज का राज़त हो किये और फिर अंत में सुमित्रा के चोटे बेटे को गोद में रखा गया कहते हैं कि इस पुत्र में लाखो गूण है और लाखो गूण होने के कारण तुमारे इस सबसे छोटे बेटे का नाम मैं लक्षमन रखता हूँ इस प्रकार से चारो पुत्रों का नाम करण किया गया बगवान रामचंद्र की बहुत सुन्दर एक एश्वर्य मैं लिला मा कोशलिया बगवान के मंदिर में सुन्दर रसोई घर में भोजन पकाई और उस समय अपने छोटे से राम को रसोई घर में बिठाया और मा ने भोजन बनाया भोजन बनाकर मंदिर में वो बगवान को भोग धराने गई छोटे से राम कीचन में रसोई घर में बैटे और कोशलिया मंदिर में गई बगवान को भोग दर आया वापस आई राम कीचन में है रसोई घर में है और जब वो भोग लेने गई तो बगवान मंदिर में भी बैटे है मा कोशलिया ने सूचा मैं तो रस्वई गर में छोड़ कराई दो-पांच बार यहां-वहां होकर दिखा तो दोनों और राम है मा कोशलिया का मन ब्रमीत होने लगाओ भगवान ने दिखाया कि आगे चलकर कुछ ऐसी लीलाए होने वाली है आप उनसे चिंतित न हो इसलिए भगवान ने छोटा साहिश्वरिय का दर्शन कराया दिरे-दिरे भगवान रामचंदर थोड़े से बड़े हुए लेकिन जब से राम का जन्म हुआ है अयोध्या में सादू संतों का मेला लगने लगा है जितने भी सादू संत आते राम दर्शन करके जाते एक दिन कुछ सादू आये कहा मा राम का दर्शन कराओ आज कोशलिया रहे नहीं पाई और कोशलिया ने कहा कि आखिर तुम लोग आज तक दिखाई नहीं दिये और अचानक अयोध्या में संतों का मेला लगा आखिर बात क्या है वे सादू संत महात्मा गण कहते हैं कि मा निराकार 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 का जाप कर करके हम ठक गए गला सुख गया मर गए लेकिन आज वह इश्वर आपके घर पर बेटा बन कर आया है मा हम तुमारे रागव को जब दिवार के सहारे चलते देखते हैं न हमारे रदे में कामना होती है कि हम अयोध्या के महल के एक पत्थर बन जाए और पत्थर बनकर इस दिवाल में जड़ जाए ताकि छोटे से रागव हमारे सहारे चले और हमें लीला सुख प्रदान करें सादू संत भी आज अयोध्या में राम दर्शन के लिए उमड़ पड़ दिरे दिरे राम बड़े हुए अब तो सखाओ के साथ खेलने लगे हैं चोटी सी लिला का वरणन गोश्वामी जी ने किया एक दिन वगवान राम चंद्र अपने सखाओ के साथ खेल रहे थे और उसी समय महराज दशरत अपनी राज सभा को समाप्त करके घर पर आए और घर आकर कोशलिया को कहे के देवी मुझे बहुत भूख लगी है मेरी थाली प्यार करो कोशलिया ने कहा ऐसे कैसे खा लोगे पहले राम को खिलाएंगे फिर खाएंगे हम रोज पहले राम को खिलाते हैं आज मुझे बहुत भूख लगी है पहले मुझे खिला दो बूले नहीं जाओ पहले राम को लेकर आओ फिर खाएंगे अब देखिए बहुत सु चोटे से राम सखाओं के साथ खेल रहे हैं, उनको बुलाने जा रहे हैं, शब्द के उपर दौर फर्माईएगा, शब्द की बड़ी यहां पर लिला है. बोल जब राजा, नही आवत तजी बाल समाजा, भोजन करत बोलत जब राजा, माराज दशरज दूर से बुलाये, राम चलो भोजन करने चलो घर पर, दशरज जी ने बुलाया, लेकिन राम चंदर बच्चों के साथ खेल रहे थें, अपने पिता, अपने बाबा के पास जाने की बात तो दूर रही, बगवान राम ने दशरज जी की और देखा भी नहीं, भोजन करत बोल जब राजा, नहीं आवत तजी बाल समाजा, अब देखो एक चोपाए में कितना सार चिपा हुआ है, किसे ने पूछा, दशरज जी ने बगवान राम को भोजन के लिए बुलाया, और राम नहीं आये, क्यूँ, जवाब इन शब्दों में चुपा हुआ है यदि पूछा जाए, राम को भोजन के लिए किसने बुलाया, किसने बुलाया, भोजन करत बोल जब राजा, जब तक मेरे और आपके मन में राजापन का अभिमान है, जब तक मेरे और आपके मन में, मैं डॉक्टर, मैं वकिल, मैं इंजिनियर, मैं ये स्वामी, मैं ये लिडर, मैं फलाना, मैं दिमका, जब तक दुनिया की उपादी को लेकर, हम भगवान को बुलाएंगे, मर जाएंगे, भगवान कभी नहीं आएंगे, इसी लिए गंगा के समान इस पवित्र गोडिय धारा के हुमारे परमाचारिय रूप गोश्वामी ने कहा सर्वो पादी विनिर मुक्तम सबसे पहले साधक को सभी उपादियों से मुक्त होना चाहिए सर्वो पादीर विनिर मुक्तम तत परत्वेन निर्मलम रिशी केण, रिशी केश, सेवनम भक्ति रूच्चते, यह हैं भक्ति, आप लोग जैसे यह कथा सुनने के लिए कथा परिसर में आए, ठीक है, तो आप अपने जूते उतार कर आए, जूते लेकर तो नहीं आ सकते, कथा परिसर में, कुछ दो-पांच होते हैं, जो थेली में जोली में डाल कर कोई चुरा ले जाए, दो-पांच, शायद, लेकिन प्रायों हम भागवत परिसर में जूते उतार कर आते हैं, बक्तो भागवत परिसर में भगवान के चरणों में जूतों के साथ साथ, अपनी उपादी और अभिमान को भी उतार कर आना चाहिए, जब त उपादी और अभिमान नहीं उतारेंगे, इश्वर आने की बात दो रही, इश्वर हमारी और देखेंगे भी नहीं, बाप है तो क्या हो गया, बहुत सुन्दर लीला है, भोजन करत बोल जब राजा, अब क्या था, दशरत जी के मन में, क्योंकि अभी अभी वो राजसभा कंप्लीट करके आयत न, हुजूर स्वामी स्वामी सब लोग करते हैं, तो थोड़ा मन में था, अभी राजापन का अभी मान था, तो जब तक हमारे मन में ये अभी मान होगा, भगवान नहीं आएंगे, दुसरा कारण, दुसरा कारण क्या, जब दशरत जी राम को बुनान अव sniff लगी ती और वही राजपरी वेश, राजा का जैकयट ऩा है, भी ये ऐसे होता है, फिर चलते भी तो स्लो मोशन में चलता है, ऐसे ऐसे, आपने देखा होगा है? सब का अनुबव, आदमी अपने पूरे जीवन काल में एक दिन राजा बनता है, बलह राजा, बले ऐस कोई पूछे नहीं लेकिन जब दुलहा बनता है न तब दो पांच आगे पीज़े गुमते हैं उस दिन जूते भी खुद नहीं पेंता दो तिन लोग पेनाने आते हैं कुछ लाओं और हम सब कानुबव है और उस समय जब शादी बरात जब दुलहे की जाती है और सब लोग नृत्य करते हैं फिर दुलहे के मन में भी इच्चा होती है कि मैं भी करू लेकिन दो पांच लोग कहते हैं आईए फिर ये भाव खाते हैं फिर दो पांच आते हैं फिर वो भी उतरत अब यहां क्या हुआ माराज दशरत, राम को बुलाने गए तो राजा का पुरिवेश था और इसलिए राजा के भाव में दिरे दिरे slo motion में चलते हुए बगवान को बुलाए बगवान ने देखा कि इसको इसके बुलाने में कोई उत्सा नहीं है कोई तिवरता नहीं है छोड़ो इसके पास कौन जाएगा यहाँ एक सिदान्त है भगवान को बुलाने में उत्सा होना चाहिए भगवान को बुलाने में तिवरता होनी चाहिए उत्कंठा होनी चाहिए तिसरा दशरजी ने बुलाया और भगवान रामचंदर नहीं आये आचारियों ने तिसरा कारण दिया दशरजी पुरूश है और हमारे वेदों में ज्यान और वेराग्य को पुरूश कहा इसी ब्रज में भक्ती महराणी आई उनके पुत्रवन ज्यान वेराग्य तो ज्यान और वेराग्य पुरूश है दशरत जी भी पूरुश है दशरत जी के बुलाने पर भगवान नहीं आये इसका अर्थ ये होता है कि मात्र कोरे ग्यान और कोरे वेराग्य से भगवान नहीं मिलते है केवल ग्यान और वेराग्य से भगवान रहू गणे तपसान याती औरी तपसिया से भगवान नहीं मिलते है तो इसलिए भगवान नहीं आए और अंत मैं मैं आपको पोचो दशरजी राम को क्यों बुला रहे हैं राम आईए और भोजन कीजिए विसे बाहर से तो ये बात है के राम आप भोजन कीजिए लेकिन अंदर की भावना क्या है के ये राम खाएगा तो मुझे खाने मिलेगा मूल भाव क्या है के मुझे भोजन करना है लेकिन जब ये नहीं खाएगा तब तक मुझे मिलेगा नहीं तो यहां स्वसुख वासना है अपने को सुखी करने की भावना बुला रहे हैं भगवान को लेकिन भावना क्या है अपने आपको सुखी करने की क्या हमारे जीवन में भी कुछ ऐसा नहीं है रात दिन भगवान का नाम लेते कथा सुनते हैं लेकिन इच्छा क्या होती हम सुखी हो जाए जब तक भक्ति करते हुए या इश्वर को पुकारते हुए स्वसुख वासना होगी भगवान हमारी सारी इच्छा पुर्ण करेंगे लेकिन भगवान नहीं मिलेंगे इश्वर तो तब मिलेंगे जब सारी वासना कामना दूर करें और इश्वर को सुखी करने के लिए उनको प्रसन करने के लिए तत सुख सुखित्व के बाव से जब हम सेवा और भक्ती करें तब भगवान मिलेंगे दश्रत जी वापस चले गए और कोशलिया को कहने लगे वो नहीं आएगा मुझे भोजन दे दो कोशलिया ने का ऐसे कैसे नहीं आएगा मनो रोटी सबजी बना रही होगी हाटे वाले हाथ थे बाल विक्रे हुए थे कोई वस्तर का क्योंकि कीचन में काम कर रही थी आप रुकिये मैं बुला कर आती हूँ अब कोशलिया जा रही है गोश्वामी जी ने लिख दिया कोशलिया जब बुलावन जाई ठुमा का ठुमा का प्रभू चल ही कराई ठुमा का ठुमा का प्रभू चल ही कराई कोशलिया ने बुलाया रागाउ राम चलो भोजन का समय हो गया मा कोशलिया के मुख से रागाउ सुनते ही राम सब को चोड़ कर दोड़ कर मा कोशलिया के गोद में आ गया अब दशरत ने बुलाया नहीं आये उसके कारण तो आप समझ लिया अब मा कोशलिया ने बुलाया और भगवान आये उसके कारण भी जान लेजिए सबसे पहला कारण मा कोशलिया भक्ती स्वरूपा है मा कोशलिया भक्ती स्वरूपा है भगवान भक्ती से ही प्राप्त हो सकते है भक्तिया तुष्टति केवलम नचगुने भक्ति प्रियो माधव ये माधव ये राम ये ग्रिश्ण केवल भक्ति से ही प्राप्त हो सकते हैं और मा कोशलिया भक्ति स्वरूपा है चलो किसी ने कहा के चलो भक्ती सो रूपा है मा कोशलिया ने बुलाया और राम आये लेकिन ठुमक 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 प्रभू चलही बरादिया दशरत के सामने तक नहीं देखा और मा कोशलिया के सामने ठुमक ठुमक नाचते हुए गोश्वामी जी के कहने का भाव है कितना भी तब करो जब करो कितना भी यग्य करो हो महवन करो इश्वर नहीं आएंगे लेकिन जब इश्वर से प्रेम करोगे भक्ती करोगे तो वही इश्वर आपके सामने नाचने लगेगा आपके सामने ठुमका लगाने लगेगा रसखांजी ने लिख दिया सेश, गनेश, दिनेश, महेश सुरसेवु जाही निरंतर ध्यावे नारद सेशु कव्यास रहे पचिहारी पुनीतव पारन पावे अनंत अनंत काल से सेश अनंत मुखो से प्रियास कर रहे हैं लेकिन इश्वर का पार नहीं पा रहे हैं दिनेश, गनेश, महेश सुरसेहु जाही निरंतर गावे नारद से नारस से लेकर शुगदेव तक लेकिन पचिहारी पुनी तव पारन जिस भगवान का पार नहीं पापा है जाही अनादी, अखंड, अभेद जो अनादी हैं, जो अखंड हैं, जो अभेद हैं ध्यानियों के ध्यान में नहीं आते तपश्वियों के, योगियों के रदैम तक नहीं आते लेकिन ऐसे परम दुरलब भगवान परम दुरलब भगवान प्रेम करने वाली ब्रज की गोपियों के चचिया बरी चाच पे नाच नचावे ताही गोकुल की चोहरिया चचिया बरी चाच पे नाच नचावे ध्यानियों के ध्यान में नहीं आते योगियों के रदे में नहीं आते लेकिन गोकुल की गोपिया कहती है कृष्ण से कृष्ण, काना तुझे मठा चाहिए, छास चाहिए, तो ठुमका लगाना होगा, एक ग्लास छास के लिए कृष्ण दीन भर ठुमके लगाते हैं, ये प्रेम का सोबाव है भक्तु, सो प्रेम के कारण भगवान भक्त के सामने नाचने लगते हैं, एक, मा कोशलिया ने बुलाया, राम दौड कर आए कारण दुसरा, कोशलिया दौड कर गई, दशरत जी की तरह ऐसे नहीं, देखते हैं न, टीवी होँए, राजा ऐसे ही होते हैं, दशरत जी की तरह नहीं, मा कोशलिया इसे रोटी सबजी छोड़ कर बगवान ने ये दिखाया जो भक्त तीवरता से उतकंटा से लाल सा से मेरी और आएगा मेरी भक्ती करेगा मैं दोड़ते हुए नाचते हुए उनके पास चला जाऊंगा नाचते हुए भक्ती में तीवरता किसी ने रूप गोस्वामी को पूछा कि इश्वर को प्राप्त करने के लिए कौन सा मुल्य चुकाना होगा किम्मत क्या चुकानी होगी बोले एक ही किम्मत तत्र लॉल्यम अपी मुल्यम लोलूपता लालसा उतकंठा तिवरता हमको चुकानी होगी सो मा कोशलिया में ये थी इसलिए वगवान राम चंदर आए और अंत में मा कोशलिया राम को बिलाई स्वयम के लिए नहीं दशरफ जी ने क्या सोचा ये आएगा खाएगा तो मुझे भोजन मिलेगा लेकिन कोशलिया जी का ये बाौ नहीं कोशलिया जी राम को बुला रहे है राम के लिए अपने लिए नहीं राम के लिए राम आओ बेटा खाओ तुम खाओगे नहीं तो शरीर कैसे storyline होगा प्रसन होगा तत सुक सुखित्व का भाव है जब हमारे भजन में भक्ति में तत सुख सुखित्व का भाव होगा भगवान दोड कर हमारे पास आजाएंगे और अंत में इतना ही कहना चाहूंगा मा कोशलिया ने महिनत की है मेरे राम ने कोशलिया की और देखा बिचारी के बाल बिखरे हुए साड़ी का कोई ठिका नहीं आथ में आटा लगा हुआ है कितना परिश्रम करती है ये मा भगवान ने देखा द्रश्टवा द्रश्टवा माने देखा क्या परिश्रमम ये मेरा सादक ये मेरा भगत कितनी मैनत कर रहा है द्रश्टवा परिश्रमम कृष्ण कृपिया आसित स्वबंधने जब भगवान अपने भगतों का परिश्रम देखते न तो भगतों के हाथों में बंधने के लिए तयार हो जाते हैं मुझे बांध दो भगवान भगतों के हाथों में बीक जाते है प्रेम के बंधन में मोहन बन गए प्रेम के बंधन में मोहन बन गए प्रेमियों ने जो बनाया बन गए प्रेम के बंधन में मोहन बन गए जान मीरा की नराणा ले सका जहर बेजेते वो अमर बन गएं जो भगवान से प्रेम करता है भगवान उन भक्तों के आतों में बंधने के लिए तयार और भक्त के आतों में बंध कर भगवान गर्व मैसेश करता है वाह, वाह, मुझे बांध दिया मेरे भक्तने, बांध दिया पड़े प्रसन्न होते हैं अखेल ब्रह्माण नायक अपने एक इशारे से करोडो ब्रह्माण को गिरा दे वो अर्जुन का रथ क्यों चलाएगा डाई अजार की नोकरी करने वाले का काम क्यों करेगा क्योंकि प्रेम है वो दुर्योधन का नाय क्यों बनेगा प्रेम है प्रेम के कारण भगवान भीक जाते हैं ये राम कथा ये भागवत कथा वास्तों में ज्ञान यज्य नहीं ये प्रेम यज्य है और इन कथाओं में भाग लेकर कहीं ना कहीं भगवान के प्रति हमें प्रेम प्रकट करना है आप सभी भक्त बड़े भाव से धेरिय से इस कथा का शरवण किये और अपने प्रेम को दिन बर दिन भगवान के प्रति बढ़ाए आप सभी भक्तों का धनिवाद मैं विशेश धनिवाद करना चाहूंगा हमारे गोविन जी मुल जी घगडा परिवार का जिनके सैयोग से जिनके आयोजन से आज विश्व के समस्त देशों में आस्था चैनल के माध्यम से और मेडिया के माध्यम से लाखो करोडो लोग इस कथा का आस्वादन कर रहे हैं आईए जैजे कार के साथ और आरती के साथ आज के सत्रों को विराम करें शिराम चंद्र भगवान की शिवर्ण दावन दाम की जगत गुरू शिर्वरभु पाद की निताई कोर प्रिमानन दे पौँ से ल्याना कुवर तमारी आरती स्री रामायन जी की आरती स्री रामायन जी की किरत कलित कलित सिय प्यके घिरत नरत इकावत ब्रह्मा थिकभूनिनारत पालमेक्य बिल्यान बिशारत सुपसे नइकाद कशिश असारत परनिपन पुत किरती निती गावत बेद पूरान अश्ट दस सौशास्त सब प्रंतन तोरत पूनिदन अश्ट पूनिदन अश्ट पूसर पस सौरत म्हम चुनिदन पूंप्रत निती गावत संकतत संबोभवानि अरुभण्ट संगव मूनि विज्ञानी क्यासि आधिडने कादत शिर्वा बायर दिकी अली बलहर निर्यसया सपीगी सुभबसीगा फूप्ति जुबतीगी तले निरोग वला पूरय मीकी सात मात सब एधीतुल सीदे की Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Rama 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 Rame आ, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare Rama Rama Rame जया जया प्रभू पार, हारीोर आता घरकान जया जया प्रभू पार भू-पार, हारीोर, हारीोर जया जया प्रभुपाद, जया जया प्रभुपाद, जया जया प्रभुपाद, जया जया गुरुदेर, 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 गुर प्रेमानंदी झाल झाल प्रह्ण व्रह्ण भी प्रह्यव झाल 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 सes झाल आप संस